महिंद्रा मोटर्स अब अपनी कॉम्पेक्ट स्थीवी, माइक्रो स्थीवी एक्स्थीवी टू हंडेड को लॉंच करने के लिए रही आर है कमपनी इस कारी को 2022 में जबरदस नए साल के मौके पर उतारने वाली है दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया था कि महिंद्रा मोटर्स एक माइक्रो और कॉम्पेक्ट स्थीवी पर काम कर रही है जो कि एक्स्थीवी 300 के नीचे केटिगरी में लॉंच करी जा सकती है इस कारी को कमपनी 100 या तो एक्स्थीवी 200 के नाम से लॉंच कर सकती है और ये माइक्रो एसी बेहती कम कीमत में भारत्य बजार में लॉंच होगी जो कि महिंद्रा के पॉर्टफोलियो में काफे ज़्यादर तेलका मजाने वाली है ये महिंद्रा के और से अब तक कि सबसे बेस्ट और सबसे सस्थी और सबसे ज़्यादर किफाइथी कमपेक्ट एसीवी बताई जारी है जो कि आम आद्बी और भारत्य गरहकों के लिए काफे बहतरी उपलब्ती पसंद हो सकती है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं दोस्तो गाड़ी का डिजाइन कुछ ऐसा दिखाई दे सकता है आने वारी कमपेक्ट एसीवी एकसीवी दोस्तो शान्दा सैंग्यों गाड़ी प्लैटपॉम पर बेस्ट होने वाली है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये गाड़ी कुछ ऐसी दिखाई दे पड़ रही है गाड़ी का डिजाइन दोस्तो कमपनी ने कासा दियान दिया है जिसमें आपको कमपनी के काई सारे स्पोर्टी एलिमेंट्स और शान्दा डिजाइन और एक मस्कुलर लुक देखने को मिलेगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं अगर हम डिजाइन की बात करें तो गाड़ी के फ्रंट लुक और रेर को काफी ज़दा स्पोर्टी चेंज किया है इस गाड़ी को कमपनी ने क्रोसोवर और कॉम्पेक्ट लुक दिया है जिसके फ्रंट साइड में आपको शान्दा और ओटो हाई बीम प्रोजेक्टर हेड डेम सेट अप और डेटेम रनिंग लाइट्स का सेट अप देखने को मिलेगा जो कि सुजुकी की शान्दा लोगों के साथ आपको महिंदरा अटैच देखने को मिल जाएगा वही दोस्तों गाड़ी के रेर में आपको शामदा डूर टेल एलेडी टेल लेम सेटप देखने को मिलेगा जो कि गाड़ी के लुक को और भी ज़ाद स्पोटी बना पाने में मदद कर रहा है कमपनी ने इस गाड़ी में कई जगे क्रोम एक्सेंट का भी इस्तमाल करा है जिससे गाड़ी और भी ज़्यादा प्रीमियम और क्लासिक लुक देपाने में खासा मदद को रही है गाड़ी की साइड प्रोफाइल के बात करें तो इसमें आपको बहतर ग्राउंड के रेंज और बड़ा विल वेस देखने को मिलेगा इसके चलते गाड़ी में आपको जबरडस 15-16 इंच के डूल टोन अलोई वीस देखने को मिल जाएंगे जो के गाड़ी के लुक में चान चान लगापाने में एक खासा मदद कर रहे है ये गाड़ी डूर टोन पेंट स्कीम में आईगी जिसमें आपको कई सारे नए कलर आप्चन्स देखने को मिल जाएंगे डिजाइन वाइस तो दोस्तो ये गाड़ी इभारतिय बिजार में लॉंच होते ही काफी हिट होने वाली है वही फीचर्स के कुछ खबरे आगर सामने आई है तो गाड़ी का इंटीरियर भी दोस्तो काफी जादा फ्यूचरिस्टिक बताय जा रहा है कामपणी ने इस गाड़ी में कई सारे ऐसे फीचर्स चोड़े है जो कि आपको महिंद्रा की इसे गाड़ी में पहली बार देखने को मिलेंगी गाड़ी में आपको शांदर 5 से 6 हीटर प्रेमियम लाइदर क्वालिटी का इंटीरियर देखने को मिलेगा इसमें आपको एक पावर टेरिंग वील और एक शांदर डूल टोन वुडन फिनिश टेश्पोर्ड की फिनिश देखने को मिलेगी साथ ही गाड़ी में आपको सेंटर कंसोल के तोर पर एक शांदर 15 इंच का स्मार्ट प्ले इंफो टीमें स्टूडियो देखने को मिलेगा जो कि एपल का अपने अंडूइड ओटो और इंटेनेट किनेक्टिविटी के साथ साथ वोइस कमान किनेक्टिविटी के साथ आएगा जो आप अपनी पूरी गाड़ी को वॉइस कमान के थूरू कंट्रोल कर पाने में सक्षम रह पाएंगे इसके अलावा गाड़ी में आपको डूल जोन क्लैमिर कंट्रोल, एक पैनरोमिक सन रूफ कई सारे सेफटी फीचर देखने को मिलेंगे जैसे कि डूल फ्रंट एर बैक, एबिस के साथ एबीडी, चार पार्किंग सेंसर और दो पार्किंग कैमरा गाड़ी में आपको सेंडर सेफटी के तौर पर देखने को मिलने वाले हैं वही दोस्तों अगर हम बात करते हैं अंतमे गाड़ी की परफॉमेंस में तो आने वाली है ड्यू जनरेशन महिंद्रा की नई XCV में आपको शांदर महिंद्रा का M-Hawk 1.2 लिटर का पैट्रोल इंजन देखने को मिलेगा जो कि जब दस 150 HP की प्रदान करपाने में सक्षम होगा साथ ही साथ ये गाड़ी कंपनी फिट्रिट CNG किट के साथ लैस होने वाली है जो कि गाड़ी के वालेच को अराम से वहतर तोर से बड़ा पाने में काफी साहता पुरुक मदद करने वाला है दोस्तों बताया जा रहा है मार्केट में ये गाड़ी शांदर कम से कम कीमत में 4-5 लाक रुपे के बेस मॉडर प्राइस सेग्मेंट में लाँच करी जाएगी और लाँच होते ही गाड़ी का सीधा मुकाबला टाटा की आन पंचरे रहने वाला है तो दोस्तों अपनी रहा में कमेंट सेक्शन में लिए के जरूर बताईएगा आप फुर बहिंदरा की नई जबदस कॉम्टेक्ट ऐसी भी कैसी लगी क्या आप इसको खरीजना चाहेंगे अपनी राया प्रीजे की कराम हमें कमेंट सेक्शन में लिखके ज़रूर बताईगा वीडियो को एक लाइक कीजेगा दोस्तों जितना हो सकते वीडियो को शेयर कीजेगा मिलसे अगली वीडियो में तब तक के लिए दिनने बाट